Good evening all. तो देखिए, आज की क्लास जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं टीचिंग स्किल की है, और क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है आपका KVS का, तो बहुत डिटेल में डिस्कस तो इसका हो नहीं पाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि what is teaching skill. Okay, teaching skill होता क्या है एक्चुअली, ठीक। कई बार कुछ स्टूडेंट्स हैं जो, अ, शायद अगर ना पढ़ा हो तो वो मेथड्स को, टीचिंग मेथड्स को या टीचिंग स्ट्रेटजीज़ को ही टीचिंग स्किल समझ लेते हैं, बट एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप जब कोई भी ऑब्जेक्टिव को अचीव करने जा रहे होते हैं तो कोई ना कोई आप एक मेथडोलॉजी को फॉलो कर रहे होते हैं, जिसमें मेथड्स भी आएंगे, आपके स्ट्रेटजीज़ भी आएंगी, टैक्टिक्स भी आएंगी, सभी कुछ आएगा। लेकिन क्लासरूम के अंदर आप जो कुछ करते हैं, जो भी आपका बिहेवियर होता है, चाहे वर्बल बिहेवियर हो चाहे नॉन वर्बल बिहेवियर हो, ओके, तो उसी बिहेवियर को हम या सेट ऑफ बिहेवियर को ही हम स्किल समझ लेते हैं, या फिर वो कहें कि सेट ऑफ बिहेवियर को ही हम टीचिंग स्किल के रूप में देखते हैं, ठीक। अच्छा, अब वो बिहेवियर कैसा होता है, क्या होता है, तो कुछ कॉमन बिहेवियर होते हैं, उनको हम, अ, एक पर्टिकुलर स्किल के अंदर ऑब्जर्व कर सकते हैं, या फिर कहें कि एक पर्टिकुलर स्किल के अंदर हम उसको सेट कर देते हैं, राइट। अब इस तरीके से बहुत सारे हमारे, अ, बिहेवियर होते हैं और सेट ऑफ बिहेवियर के बेसिस पे कुछ हमारे टीचिंग स्किल्स देखे जा सकते हैं। बात करें कि टीचिंग स्किल्स कितने होते हैं, तो इस पर अलग-अलग जो हमारे शिक्षाविद हैं उनकी अलग राय है। कुछ ने नंबर ऑफ़ स्किल्स आपके 14 बताए हैं, कुछ ने 18, कुछ ने 21, और रिसेंट जो रिसर्चेज हुई हैं उसमें 32, 34 के अराउंड भी स्किल्स को समझाया गया है। बट, uh, मोर और लेस देखा जाए तो कुछ 8 से 12 के आसपास के जो स्किल्स होते हैं वही हम अपनी क्लासरूम के अंदर यूज़ कर रहे होते हैं। और आप लोग जब बीएड करते हैं तो बीएड में भी आप ऑलमोस्ट वही स्किल्स पढ़ रहे होते हैं। तो समय को ध्यान में रखते हुए हम कुछ 7-8 स्किल्स पर डिस्कशन करेंगे, और जो डिस्कशन होगा बहुत ज़्यादा डीप ना हो करके जो कंपोनेंट होते हैं स्किल के या किसी एक पर्टिकुलर स्किल में जो सेट ऑफ बिहेवियर्स हैं उन्हीं को हम देखेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में कुछ 3-4 स्किल मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ, then उसके बाद फिर नेक्स्ट क्लास में हम आगे के स्किल्स करेंगे। तो दो क्लासेस में हम इसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहला जो स्किल हमारा है, पहला नहीं कह सकते इसको हम क्योंकि ऑर्डर नहीं होता स्किल का ना, ठीक है। बट फिर भी जब हम क्लास में जाते हैं तो हम जनरली कोई भी टॉपिक पढ़ा रहे हों उसको इंट्रोड्यूस करते हैं बच्चों के सामने। <clears throat> तो किस तरीके से करेंगे इंट्रोड्यूस, है ना, तो इस पर एक स्किल होता है आपका, स्किल ऑफ इंट्रोडक्शन, ठीक। तो नंबर ऑफ़ स्किल्स यहाँ पर हैं, तो नंबर ऑफ़ स्किल्स को ही हम देख लेते हैं फ़िलहाल, बाकी चर्चा इनकी जो है वो हम डिटेल में अंदर वो करते रहेंगे। सेकंड स्किल आपका है स्किल ऑफ एक्सप्लेनेशन, क्योंकि जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ाते हैं तो उसको आप थोड़ा सा उसकी लैंग्वेज को ईजी करते हुए, सरल करते हुए उसको प्रेजेंट करते हैं, तो उसे हम बोलते हैं एक्सप्लेनेशन। फिर जब भी आपकी टीचिंग होती है या फिर आपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में देखा होगा कि क्वेश्चंस का अपना एक अलग ही रोल होता है, ठीक है। कैसी भी टीचिंग आप कर लें, आप ये नहीं कह सकते कि मैं क्लास के बीच में क्वेश्चन नहीं पूछता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन पूछने से सिर्फ हम बच्चे का असेसमेंट ही नहीं कर रहे होते हैं, बल्कि कई बार हम इसलिए भी क्वेश्चन पूछते हैं ताकि बच्चा जो पढ़ रहा है या जो ध्यान नहीं दे रहा है वो अलर्ट हो जाए, ठीक है। तो उनकी जो अटेंशन है उसको ग्रैब करने के लिए भी हम क्वेश्चनिंग कर लेते हैं। क्वेश्चनिंग स्किल के अंदर हम जानेंगे कि क्वेश्चन किस प्रकार के होने चाहिए, कब पूछने चाहिए, कहाँ कहाँ पर इनकी इम्पोर्टेंस होती है, हर समय क्वेश्चंस पूछ सकते हैं क्या, है ना। ऐसा ही एक आपका मेथड ऑफ क्वेश्चनिंग होता है, क्वेश्चन आंसर मेथड इसको बोलते हैं हम, ठीक है। वो एक अलग चीज़ है। तो क्वेश्चन आंसर मेथड से आप स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग को बिल्कुल भी रिलेट नहीं कर सकते, ठीक। ये डिफरेंट है, वो आपका डिफरेंट है। स्किल ऑफ प्रोबिंग, कई बार आप देखते हैं कि बच्चों से आप आ, कुछ जानना चाह रहे हैं, बच्चे को नहीं शायद आंसर आ पा रहा है, मतलब पता हो सकता है बच्चे को बट वो आ, सही से समझा नहीं पा रहा है, तो उस केस में आप बच्चों को हिंट देते हैं, है ना। कई सारे और भी टैक्टिक्स यहाँ पर आप फॉलो करते हैं, ठीक है, जिससे कि बच्चा थोड़ा ईजी होकर के फिर अपना जो भी नॉलेज है उसको आपके सामने रख सके और आप एक सही डायग्नोसिस तक पहुँच जाए। स्किल ऑफ स्टिमुलस वेरिएशन, देखिए स्टिमुलस टर्म तो आपने बहुत बार सुना होता है, आप साइकोलॉजी पढ़ते हैं तो वहाँ पर आप सुनते हैं स्टिमुलस रिस्पॉन्स, ठीक, उद्दीपन अनुक्रिया, ठीक। तो स्टिमुलस क्या होता है? तो कोई भी ऐसा घटना, कोई भी ऐसी वस्तु जिससे आप कोई अपेक्षित व्यवहार, डिज़ायर्ड बिहेवियर पाना चाह रहे हैं, उसको हम बोल देते हैं स्टिमुलस, ठीक है। अब वेरिएशन मतलब होता है आपका चेंज होते रहना। तो स्टिमुलस वेरिएशन के अंदर आप यहाँ भी पढ़ते हैं कि बच्चों को क्लासरूम के अंदर आप किस किस तरीके से स्टिमुलस प्रोवाइड कर सकते हैं जिससे कि आपकी जो भी डिज़ायर है क्लासरूम के अंदर वो आप अचीव कर सकें, ठीक है। फिर आता है skill of black board writing. अब ये ब्लैक बोर्ड राइटिंग यहाँ पर लिखा हुआ है, बट कई बार आपके मन में ये आएगा कि अभी तो स्मार्ट क्लासेस चलती हैं तो डिजिटल बोर्ड होता है, और जो हमारा समग्र शिक्षा अभियान 2016 में स्टार्ट हुआ तो वहाँ पर जैसे 1986 की जो पॉलिसी वहाँ पर मिशन ब्लैक बोर्ड चला था, तो ऐसे ही 2016 में मिशन डिजिटल बोर्ड करके आपका चल रहा है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल काफ़ी हद तक ब्लैक बोर्ड या कहें कि चौक टॉक जो है स्कूल से रिड्यूस होती जा रही है और हम डिजिटल वर्क पर काम कर रहे हैं। तो ब्लैक बोर्ड लिखा हुआ है यहाँ पर, बट आप अगर वाइट बोर्ड यूज़ करते हैं तो आप लिख सकते हैं इसको कि skill of white board writing. Ultimately ये ब्लैक से मतलब नहीं है, इसका बोर्ड राइटिंग से मतलब है। आप जब लिखते हैं तो कैसा आपको लिखना है। अच्छा, आप पढ़ा रहे हैं तो क्या हर एक बिंदु आप लिख देंगे अपने बोर्ड पर? नहीं ना, ठीक। तो कौन-कौन से पॉइंट्स आपको लिखने होते हैं बोर्ड पर, और जब आप लिखते हैं तो आपको कैसे लिखना है। कई बार हम ये कहते हैं कि दाएँ से बाएँ लिखें, बाएँ से दाएँ लिखें, बीच में लिखें, कहाँ पर लिखें, ये बड़े क्वेश्चंस रहते हैं। फॉन्ट कितना होना चाहिए, छोटा फॉन्ट होना चाहिए, बहुत बड़ा फॉन्ट होना चाहिए, ये सब कुछ आपका इस स्किल के अंदर हम समझते हैं या इस स्किल के कंपोनेंट के अंदर आता है। Skill of illustration with examples. देखिए <clears throat> अभी आप लोगों को एक क्वेश्चन मैं दे सकता हूँ, अगर आप चाहें तो उसको रिसर्च कर लीजिए। इलिस्ट्रेशन वर्सेस एग्जाम्पल, इलिस्ट्रेशन क्या होते हैं और एग्जाम्पल्स क्या होते हैं, इनमें क्या डिफरेंस होता है, इसको आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। बहरहाल कभी भी आप कोई टॉपिक समझा रहे होते हैं ना, तो समझाने के लिए आप अमूमन कुछ उदाहरण पेश कर देते हैं सामने से, ठीक। इलिस्ट्रेशन का शुद्ध हिंदी होता है दृष्टांत। तो ऐसे उदाहरण जो उस टॉपिक से इमीडिएट रिलेवेंट होते हैं और बच्चा उसका इमीडिएट ऑब्जर्वेशन कर सकता है, these are illustrations, ठीक है। तो किस तरीके से हम इलस्ट्रेशंस का यूज़ करते हैं क्लासरूम में टीचिंग को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए, किस तरीके से ये ईजी बनाती है, है ना। तो ये हम इलस्ट्रेशन विद एग्जाम्पल्स में देखेंगे। स्किल ऑफ, ये मेथड नहीं है, मैं फिर कह रहा हूँ कि ये स्किल है, किसी भी मेथड के अंदर इसको आप यूज़ कर सकते हैं, किसी भी स्किल को किसी भी मेथड के अंदर यूज़ कर सकते हैं, या ये कहें कि एक मेथड के अंदर आप बहुत सारे स्किल्स को यूज़ कर लेते हैं। देखिए ब्लैक बोर्ड राइटिंग है आपका, स्टिमुलस वेरिएशन है, प्रोबिंग है, क्वेश्चनिंग है, एक्सप्लेनेशन है, इंट्रोडक्शन है, ये तो सारे ही सारे मेथड्स में आप करते हैं, नहीं? ठीक। स्किल ऑफ रेनफोर्समेंट, कि अब आप बच्चे को रेनफोर्समेंट, अच्छा रेनफोर्समेंट का नाम तो I think कि आप सबने सुना ही होगा पहले। तो रेनफोर्समेंट को हिंदी में बोलते हैं पुनर्बलन हम, ठीक है। बच्चा कुछ ऐसा कर रहा है जो शायद आपको लगता है कि आपकी क्लासरूम लर्निंग के लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल है, तो आप उस समय बच्चे को शाबाशी दे देते हैं या स्माइल दे देते हैं, ठीक है। दोनों ही आपके पॉजिटिव रेनफोर्समेंट हो जाते हैं। अगर बच्चा क्लासरूम में ध्यान नहीं दे रहा है तो आप उसको डांटते हैं, ठीक है। आप क्या करते हैं, आप बोलते हैं भाई ये, पहली बात तो जो भी पढ़ाया जा रहा है उस पर ध्यान दो, या फिर आप कुछ ऐसा बोल देते हैं कि भाई अगर नहीं पढ़ना तो बाहर चले जाओ। तो इस तरीके की जो बातें हैं ये आपके नेगेटिव रेनफोर्समेंट में आती हैं। तो नेगेटिव रेनफोर्समेंट हम क्यों देते हैं? जो बच्चा बिहेवियर कर रहा है, जो अनडिज़ायरेबल बिहेवियर है, अनपेक्षित या उपेक्षित व्यवहार है, उसको दूर कर सके, ठीक है। और पॉजिटिव रेनफोर्समेंट हम क्यों देते हैं? ताकि जो भी व्यवहार बच्चे का अच्छा है उसको हम बढ़ा सकें, बच्चा बार बार व्यवहार कर सके, ओके। तो देखिए <clears throat> ये बुक से मैंने एक पिक्चर लेकर के यहाँ पर पेस्ट किया हुआ है। तो component teaching skills associated with different stages of the lesson. जब पढ़ा रहे होते हैं ना, तो उस दौरान कुछ स्टेजेस होती हैं हमारी टीचिंग की, फेजेस ऑफ टीचिंग में आपने पढ़ा होगा, है ना, pre, interactive and post. Planning stage जब होती है तो उस समय आप क्या करते हैं, आप राइटिंग इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव, उस समय आप ऑब्जेक्टिव्स लिखते हैं, ठीक है। फिर आप क्या करते हैं, ऑब्जेक्टिव लिखने के बाद सिलेक्टिंग द कंटेंट. तो आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आपको पढ़ना हो ये, क्योंकि इसका वीडियो ऑलरेडी प्रोवाइडेड है आप लोगों के, मतलब हमारे चैनल पे, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेज, क्या बोलेंगे इसको, फेजेस ऑफ, ठीक है, टीचिंग करके। तो इस नाम से ये आपका, इसको देख लीजिएगा, एक वीडियो इसका है, तो वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। इस पर हम टाइम अभी वेस्ट नहीं करते हैं, ठीक। चलिए, तो अब जब हम प्रेजेंटेशन की तरफ जाते हैं, यानी कि पढ़ाने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर कौन-कौन से हमारे स्किल्स यूज़ होते हैं। देखो, structured classroom questions, fluency in questioning, probing questioning, questions, use of higher order questions, divergent questions, responses, ठीक है, pacing the lesson, lecturing, explaining, discussing, ठीक है। किस समय कौन सा स्किल हमारा यूज़ हो सकता है उस पर आपने यहाँ पर ध्यान देना है। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। डिस्कशन ये पूरा मेरा आपको मिल जाएगा, फेजेस ऑफ टीचिंग नाम से एक टॉपिक है, उस पर किया हुआ है। अब आते हैं हम जो हमारा फर्स्ट स्किल है, या फर्स्ट, फिर मैं वही कह रहा हूँ कि ऑर्डर नहीं है स्किल का, बट हम इसको पहले पढ़ रहे तो फर्स्ट बोल दिया। <clears throat> और देखा जाए तो क्लासरूम के अंदर कोई भी टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं तो आप डेफिनेटली इंट्रोडक्शन पहले देते हैं, then उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तो इंट्रोडक्शन स्किल या skill of introducing a lesson, इस नाम से इसको आप जान सकते हैं। तो जब भी आप कोई लेसन इंट्रोड्यूस करने जाएं क्लासरूम के अंदर, तो आपको पहले क्या करना चाहिए, ठीक। तो सबसे पहले आप, ऐसा तो नहीं है ना आपकी पढ़ाना स्टार्ट कर देते हैं डायरेक्ट, बताइए।
करते हैं क्या? नहीं। तो आप क्या करते हैं, पहले साइजिंग ऑफ द क्लास आपका चलता है। आप देखते हैं क्लास में भाई कौन-कौन बच्चे कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे बैठे हैं, कोई बात तो नहीं कर रहा है, है ना, आसपास सब कुछ सबको क्लियर दिखाई दे रहा है। आप कुछ बोलते हैं और पूछते हैं भाई मेरी वॉइस प्रॉपरली आ रही है। तो these all are some previous behaviours before introducing a lesson. अब जब आप लेसन को इंट्रोड्यूस करने जाते हैं तो आप जो भी टॉपिक पढ़ा रहे हैं उससे रिलेवेंट आप कुछ प्रीवियस नॉलेज बच्चे की चेक करना चाहते हैं कि बच्चे को आता भी है या नहीं आता। अब जैसे कि अब आप पढ़ाने जा रहे हैं, सपोज मैथ्स का एग्जाम्पल लेता हूँ, थ्री डायमेंशनल, आप थ्री डायमेंशनल फिगर पढ़ाने जा रहे हैं जिसमें आप पढ़ाने जा रहे हैं क्या, क्यूबॉइड। ठीक है, आपको पता ही है क्यूबॉइड कुछ इस तरीके से बनता है ना, थोड़ा सा, राइट। अब आप जब क्यूबॉइड पढ़ाते हैं तो आपको पता है कि भाई आप जब भी समझाएंगे या कैरेक्टरिस्टिक्स बताएंगे क्यूबॉइड के, आप बोलेंगे कि there are how many phases, बताइए, सिक्स फेजेस। ठीक है, और each of face is either square और रेक्टेंगल। तो बच्चे को पता तो होना चाहिए कि रेक्टेंगल क्या है या स्क्वायर क्या है, है या नहीं। तो अब आपके लिए ये प्रश्न बनता है कि आप पहले, या कहें कि चैलेंज बनता है कि आप पहले ये तो समझ लें कि बच्चे को रेक्टेंगल और स्क्वायर के बारे में पता भी है या नहीं है ना। तो ये हुई प्रीवियस नॉलेज। तो जब आप क्यूबॉइड पढ़ा रहे हैं तो बच्चे की प्रीवियस नॉलेज क्या होगी, बोलिए, रेक्टेंगल एंड स्क्वायर का नॉलेज। और भी सारी चीज़ें होती हैं, जैसे वर्टिसेस क्या होती हैं, फेजेस क्या होते हैं आपके, है ना, एरिया क्या है, ये सब बच्चे को पहले से पता होना चाहिए। तो कुछ क्वेश्चंस आप ऐसे रखेंगे वहाँ पर, देन आप आगे बढ़ेंगे। अब जब आप पढ़ाना शुरू कर दे रहे हैं तो फिर, अ, पढ़ाते मतलब इंट्रोडक्शन करते समय कुछ डिवाइसेस का यूज़ करेंगे आप। अब ये डिवाइसेस क्या होती है, अमूमन आपने देखा होगा कि जब आप माइक्रो टीचिंग करते हैं या फिर हम कहें कि, अ, क्लासरूम टीचिंग करते हैं, आप लेसन प्लानिंग करते हैं, तो आप इंट्रोडक्शन स्किल के अंदर, है ना, प्रीवियस नॉलेज पूछने के लिए सिर्फ क्वेश्चंस कर देते हैं। ठीक है, आपने चार पांच क्वेश्चन बनाए जिसको आपने जिगजैग फॉर्म में पूछा और आपने कहा भाई ठीक है, हमने क्या किया, अपना स्किल कंप्लीट कर लिया। लेकिन नहीं, सिर्फ क्वेश्चन पूछना एक डिवाइस है। आप कहानी के माध्यम से भी प्रीवियस नॉलेज को चेक कर सकते हैं, है ना, या रिलेट कर सकते हैं। आप, अ, जनरल डिस्कशन के माध्यम से भी ये काम कर सकते हैं, राइट। बहुत सारी ऐसे डिवाइसेस होती हैं जिनका आप इंट्रोडक्शन के दौरान प्रीवियस नॉलेज के साथ रिलेट करते हुए एक लिंक फ्रेम कर सकते हैं।
ठीक है। तो देखिए अगर कोई भी डाउट आपको रहेगा तो आप डेफिनेटली पूछ सकते हैं। फिर भी मैं थोड़ा बहुत कुछ डिवाइसेस होती हैं उनके नाम आपके लिए यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए होता क्या है ना, मैं ये लेके चल रहा था कि थोड़ा सा स्पीड में रहूँगा, लेकिन फिर कोई भी अगर पॉइंट छोड़ो तो शायद वो इनकम्प्लीट सा लगता है। तो सबसे पहला डिवाइस तो आपको क्वेश्चनिंग ही होता है, ठीक है। सेकंड डिवाइस की बात करें जो हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं वो होता है आपका स्टोरी टेलिंग, जो बच्चों को पसंद भी आती है, कहानी सुना करके आपने स्टार्ट कर दिया ना, ठीक है। इसके बाद कई बार हम डेमोस्ट्रेशन के थ्रू भी कर लेते हैं, ठीक है। डेमोस्ट्रेशन कैसे, अभी मैं आपको एग्जांपल जो दे रहा था उसी को लेते हैं। आपने क्यूबॉइडल फ्रेम एक है ना बच्चों के सामने रख दिया, बड़ा सा कोई बॉक्स टाइप का, बच्चों से कहा भाई देखो इसको, है ना, इसमें क्या चीज़ आपको दिख रही है ऐसी, क्या शेप ऐसा दिख रहा है जो आपने शायद पहले कभी देखा हो। तो डेफिनेटली बच्चे पहले उन्होंने क्या देखा है, वो क्यूब, वो क्या बोलते हैं आपका स्क्वायर या फिर रेक्टेंगल, इसको कहीं ना कहीं वो उससे रिलेट कर लेंगे, ठीक है। तो डेमोन्स्ट्रेशन भी आपका हो जाएगा, ठीक है। फिर और भी कई सारे होते हैं, बहुत सारे यहाँ पर लिखना मुझे लगता नहीं कि इतना सही हो पाएगा। एनालॉजी होता है, ठीक है, मिलता जुलता जो होता है ना, एक हम कह सकते हैं कि पैटर्न जहाँ पर हम बना देते हैं, ठीक है, जहाँ पर सिमिलैरिटीज़ कुछ हों जो आपने पहले पढ़ाया है उसमें और अभी जो पढ़ाने जा रहे हैं उनमें दोनों में कुछ सिमिलैरिटीज़ होंगी, तो वो एनालॉजी हो जाती है। तो उस सिमिलैरिटी का भी आप बहुत अच्छा यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ऑडियो विजुअल एड एड होता है आपका, ठीक है, ए भी लिख दे रहा हूँ, ऑडियो विजुअल एड, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ चार पांच ही डिवाइसेस होती हैं, इसके अलावा और भी डिवाइसेस होती हैं, राइट। तो ये डिवाइसेस का यूज़ आप करेंगे, काय के लिए करेंगे इसको आप बच्चे की प्रीवियस नॉलेज के साथ लिंक करते हुए नए नॉलेज की तरफ ले जाने में। इसके बाद आता है आपका कंटिन्यूटी। अब कंटिन्यूटी का मतलब क्या है यहाँ पर, आप अगर पढ़ा रहे हैं, आप कुछ भी, चाहे स्टोरी टेलिंग है आपका, चाहे डेमोन्स्ट्रेशन है, चाहे आपका क्वेश्चनिंग है, तो उसमें आपको अटकना नहीं है, रुकना नहीं है, ठीक है। आप फ्लुएंट रहेंगे उसमें, आपका जो फर्स्ट स्टेप है वो सेकंड स्टेप से बिल्कुल रिलेट होना चाहिए, ताकि आप जो बच्चा है वो कनेक्शन ना ब्रेक कर दे कहीं पर, ठीक है। तो कंटिन्यूटी का मतलब ही हुआ आपका कि आपको एक सीक्वेंस को मेंटेन करके चलना है, ओके, वो ब्रेक नहीं होना। अगर सीक्वेंस ब्रेक हो गई तो बच्चा भूल जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप अगर <clears throat> पुराना कुछ बच्चों के साथ जोड़ना चाह रहे हैं, आप माना कि आप पुराने में ही चले गए और नए में कैसे जोड़ना है ये भूल गए आप उसको, ठीक है, जैसे आपने क्यूबॉइड में पूछा, आपने बोला कि भाई देखो, आपने डेमोन्स्ट्रेशन यूज़ किया, आपने बोला देखो भाई इसमें कितने कितने फेज़ होते हैं। बच्चे ने देखा कि भाई छः फेज़ हैं इसमें, अब फेज़ तो बच्चा समझेगा नहीं ना, तो आप बोल सकते हो कि बताओ इसमें कितने रेक्टेंगल या फिर कितने आपके स्क्वायर बन रहे हैं। इससे पहले आपने पूछा होगा कि इसमें कौन कौन सा शेप बन रहा है, बच्चे ने बोला रेक्टेंगल और स्क्वायर। आपने बोला कितने रेक्टेंगल कितने स्क्वायर बन रहे हैं, तो बच्चे बोलेंगे सिक्स, आप बोलोगे तो ये सिक्स फेज़ हो जाते हैं। कितने कोने हैं तो बच्चा गिनेगा उनको, ठीक है। तो ये ये काम तो आप कर रहे हैं, बट आप बाद में ये जोड़ना भूल गए कि इसको एक थ्री डायमेंशनल फिगर के नाम से हम क्या कहते हैं। तो ये चीज़ नहीं होनी है, कंटिन्यूटी रहनी है, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ऐसे क्वेश्चंस जो एक ऑर्डर में रहें, या ऐसे डिस्कशन जो एक ऑर्डर में रहे, या ऐसी स्टोरी जिसका हर एक पॉइंट क्या हो आपका ऑर्डर में रहे, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। फिर आते हैं हम रिलेवेंसी पर। जितनी भी बातें आपकी हों वो सब क्या हों, रेलेवेंट होनी चाहिए, ठीक है। अब रिलेवेंट से क्या मतलब, रिलेवेंसी जो है वो सिर्फ यहाँ पर इंट्रोडक्शन में ही नहीं, और भी आगे आपको देखने को मिलेगा। ये एक बहुत ज़रूरी कंपोनेंट होता है, ठीक है। जो भी बात आप करें क्लासरूम के अंदर वो रिलेवेंट है। जैसे मैं आपको अभी कुछ समझाना चाह रहा हूँ तो मेरा पूरा फोकस जो है वो स्किल्स पर होना चाहिए। अगर मैं स्किल्स समझा समझा मेथड्स पर, टैक्टिक्स पर, स्ट्रेटजीज पर चला जाऊँ, तो वहीं पर अगर मैं रह जाऊँ तो फिर क्या होगा, क्लास का कोई भी ऑब्जेक्टिव हमारा अचीव नहीं हो पाएगा। अब इंट्रोडक्शन स्किल के अंदर कुछ डिज़ायर्ड बिहेवियर होते हैं, कुछ अनडिज़ायर्ड बिहेवियर होते हैं, ठीक है। तो डिज़ायर्ड बिहेवियर क्या होते हैं ये तो बता ही दिया आपको मैंने, है ना। प्रीवियस एक्सपीरियंसेस का यूज़ करना बच्चे का, अप्रोप्रिएट डिवाइसेस को यूज़ करना, ठीक है, कंटिन्यूटी को ब्रेक नहीं करना, फिर रिलेवेंट टॉक्स करना, जो आवश्यक है वही बातें करना। अब अनडिज़ायरेबल बिहेवियर क्या होगा, तो इन्हीं में से हो जाएगा। कंटिन्यूटी ब्रेक हुई आपकी, है ना, वो अनडिज़ायरेबल बिहेवियर है, यानी कि लैक ऑफ कंटिन्यूटी, है ना, lack of continuity, right. Relevancy, अगर आप जो भी टॉक कर रहे हैं वो रिलेवेंट ही नहीं है, ठीक है, तो वो एक आपका अनडिज़ायरेबल बिहेवियर हो जाएगा। अनडिज़ायरेबल बिहेवियर लिखेंगे तो हम इररिलेवेंट, ठीक है, बिहेवियर, या फिर इसको आप इनरिलेवेंट टॉक भी कह सकते हैं। तो ना तो आपने कंटिन्यूटी ब्रेक करनी है, ना ही आपने रिलेवेंसी ब्रेक करनी है। तो I hope कि स्किल ऑफ इंटरेक्शन आपको क्लियर हुआ होगा। एग्जाम में मैक्सिमम आपसे ये, अब ये देखो, ये सिर्फ अभी तो KVS के पर्सपेक्टिव से ये वीडियो बना रहा हूँ मैं, वो एग्ज़ाम नज़दीक है आपका। अदरवाइज़ हमारा जब लेक्चरशिप का एग्ज़ाम होता है वहाँ पर भी आपका पेडागॉजी पूछी जाती है, वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन आपके स्किल से पूछे जाते हैं। आप जब एलटी का एग्ज़ाम देते हैं तो वहाँ पर ही पूछा जाता है, तो वो एग्ज़ाम अभी आसपास है नहीं, तो तब तक और डिटेल में ये वीडियो बनाया जाएगा। अगर आप लोगों को सही लगेगा तो फिर तो आप बोल दीजिएगा एक बढ़िया डिटेल में इसको समझाते हुए विद एग्जांपल्स विद डेमोन्स्ट्रेशन आपका ये वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्किल ऑफ एक्सप्लेनिंग। अमूमन जितनी भी क्लासेस होती हैं वहाँ पर हम चाहे डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे हों, मेथड की बात कर रहा हूँ, चाहे हम लेक्चर मेथड यूज़ कर रहे हों, चाहे हम कोई भी मेथड यूज़ कर रहे हों, बट बच्चों को समझाने के लिए हम वर्बल टॉक्स करते ही हैं। ठीक है, जो बातें कॉम्प्लेक्स होती हैं उन कॉम्प्लेक्स बातों को या कॉम्प्लेक्स जो फेनोमेनाज हैं आपके, कॉम्प्लेक्स थ्योरीज हैं, उनको सरल बनाने के लिए, ठीक है, हम सरल से सरल भाषा का प्रयोग करते हैं, ऐसी भाषा का प्रयोग जो बच्चा बहुत आसानी से समझ जाए। एक्चुअल में बच्चा आपके पास आता ही इसलिए पढ़ने के लिए, या कहें कि बच्चा टीचर के पास आता ही इसलिए क्योंकि किताब तो बच्चे के पास है और बच्चा इंग्लिश या हिंदी पढ़ना भी जानता है, बट वो पढ़ करके समझ नहीं पा रहा है, इसलिए वो आपके पास एक्सप्लेनेशन लेने के लिए आता है। तो आप एक अच्छी भाषा का, यहाँ पर भाषा का बहुत बड़ा रोल रहेगा, ठीक है, तो एक सरल भाषा का प्रयोग करते हुए बच्चों को समझाते हैं तो that is called explaining. ठीक है, तो अब एक्सप्लेनेशन में आप या कहें कि स्किल ऑफ एक्सप्लेनिंग में कौन-कौन से आपके डिज़ायरेबल बिहेवियर होते हैं, कौन-कौन से अनडिज़ायरेबल भी। देखो डिज़ायरेबल भी बिहेवियर आपके होंगे यहाँ पर जो कि आपने करना है, अनडिज़ायरेबल बिहेवियर भी होंगे जो कि आपने नहीं करना है, दोनों को ही जानना ज़रूरी है। तो using appropriate beginning and concluding statement, जब भी आप पढ़ाना शुरू करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे, तो शुरुआत कैसे की जाए इस पर आपका फोकस रहना चाहिए, क्योंकि शुरुआत बहुत ज़रूरी होती है। आपके इंक्लूड जो आपके बिगिनिंग स्टेटमेंट्स होते हैं वो बच्चों के अटेंशन को ग्रैब करने में हेल्प करते हैं। अगर शुरुआत में ही आपने रिलेवेंट बातें नहीं की, आपने बहुत सरल भाषा का प्रयोग ही नहीं किया, बच्चे को समझ में नहीं आएगा, तो वो फिर क्लास में ध्यान नहीं देगा। ठीक है, साथ ही साथ जब आप पूरा पढ़ा चुके हैं तो उसके बाद आप एक निष्कर्ष बच्चों के सामने रखते हैं, ठीक है, कंक्लूडिंग स्टेटमेंट जिसको हम कहते हैं, ताकि बच्चों ने जो पढ़ा है, कई बार क्या होता है बहुत लंबा डिस्कशन हो जाता है तो बीच में बच्चे का ध्यान रहा नहीं रहा, तो वो सब कुछ निचोड़ जो है एक सारांश के रूप में आप लास्ट में बच्चों को बताएंगे, तो वो होता है कंक्लूडिंग स्टेटमेंट। तो बिगिनिंग स्टेटमेंट भी आपका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होना चाहिए और कंक्लूडिंग स्टेटमेंट भी अप्रोप्रिएट ही होना चाहिए, जिससे कि ऑब्जेक्टिव, अप्रोप्रिएट का मतलब क्या है, आपका जो टीचिंग ऑब्जेक्टिव है वो अचीव हो जाए, that's it. ठीक, यूजिंग एक्सप्लेनिंग लिंक। अब ये एक्सप्लेनिंग लिंक का क्या मतलब होता है?
देखो, जैसे आपने सेंटेंसेस पढ़े होंगे, types of sentences, compound sentences, complex sentences, तो सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए कुछ हम वर्ड यूज़ करते हैं ना, ठीक है, एंड और, क्यों इंग्लिश में बोल रहा हूँ मैं, तो वो जो शब्द होते हैं जो अलग-अलग वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं और उनके बीच में एक संबंध स्थापित कर देते हैं, तो उन शब्दों को ही हम लिंक कहते हैं। क्लियर है? इसका फ़ायदा क्या होता है? आपने एक स्टेटमेंट बोला, फुल स्टॉप हो गया, आप रुक गए, फिर दूसरा स्टेटमेंट बोला, अब इस बीच में जो गैप आ गया उस गैप में हो सकता है बच्चे का ध्यान हट जाए, तो आपने कोशिश करनी है कि वो जो तारतम्य है या फिर जो एक फ्लो है वो बना रहे। उस फ्लो को बनाए रखने के लिए हमको एक्सप्लेनिंग लिंक का बहुत समझदारी के साथ प्रयोग करना होता है। कवरिंग एसेंशियल पॉइंट्स, जब आप एक्सप्लेन कर रहे हैं तो कोई एक्सप्लेनेशन के समय ज़रूरी नहीं कि पूरी किताब पढ़ें आप, पूरी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। आपको पहले बुक पढ़नी है, समझना है टॉपिक को, उसके बाद सरल भाषा बनाने में बना करके बच्चों के सामने रखना है। तो इस बीच आपको पूरी बुक नहीं पढ़नी। तो लेकिन जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो उस पाठ के मुख्य उद्देश्य हैं, उनको आपने छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो इसलिए उनको कवर करना है। तो this is called essential points, ठीक है। तो सारे ही एसेंशियल पॉइंट आपके कवर होने चाहिए। जैसे मैं अभी क्यूबॉइड का एग्जांपल आपको दे रहा था, तो क्यूबॉइड में एसेंशियल पॉइंट्स क्या होंगे? अगर आप कैरेक्टरिस्टिक समझा रहे हैं उसकी, तो भाई आपको ये बताना ज़रूरी है कि भाई उसमें छः फेज़ होते हैं और वो हर एक फेज़ जो है आपका वो या तो रेक्टेंगल होगा या फिर आपका स्क्वायर होगा। आप ये तो बता दिए कि भाई इसमें सिक्स फेजेस होते हैं, बट ये नहीं बताया आपने कि वो फेजेस का आकार क्या होता है। तो ये जो आकार वाली बात थी वो एसेंशियल पॉइंट था जो कि आपका छूट गया, ऐसा नहीं होना ना, ठीक। वर्टिसेस बताया आपने, कितनी वर्टिसेस होती हैं, ठीक है, लेकिन आप ये बताना भूल गए कि जितनी वर्टिसेस होती हैं उतने ही ऑलमोस्ट उसके एंगल्स बनेंगे, तो वो एंगल वाला पार्ट आपने छूट। तो कुल मिलाकर के यह है कि जितना कुछ इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ आपने यहाँ पर कवर करना है, भूलना नहीं कुछ। टेस्टिंग पीपल्स अंडरस्टैंडिंग, और आप क्योंकि एक्सप्लेन कर रहे हैं, एक्सप्लेन करने का मतलब आप सरल भाषा में बच्चे को समझाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन बच्चा समझ रहा है या नहीं समझ रहा है ये भी तो टेस्ट करना पड़ेगा आपको बीच में। अगर माना कि बच्चा नहीं समझ पा रहा है तो फिर आप उसको और सरल करेंगे, आप एग्जाम्पल्स का यूज़ करेंगे, आप इलस्ट्रेशंस का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब जितना, क्योंकि हमारा उद्देश्य होता है बच्चे को समझाना, जिस तरीके से बच्चा समझता है, जिस भाषा में समझता है, उसमें हम समझाएं।
ठीक है। अब सपोज एक एग्जांपल ले लेते हैं, आप हिंदी भाषी हैं, आपको हिंदी ही आती है, अंग्रेजी नहीं आती, टूटी फूटी आती है, मतलब अंग्रेजी बोलना पसंद भी नहीं करते आप। लेकिन अभी क्या होता है, अचानक से आप चले गए कहाँ, साउथ इंडिया में चले गए या फिर कहें कि चलिए आप विदेश चले गए, ठीक, वहाँ पर किसी को हिंदी आती नहीं। अब आप एक शॉपकीपर के पास जाते हैं, आप उससे हिंदी में कुछ मांगना चाह रहे हैं, वो समझ ही नहीं रहा। तो ना चाहते हुए भी और ना आते हुए भी आपको अंग्रेजी भाषा का तो प्रयोग करना ही पड़ेगा ना, क्योंकि आप जो चाह रहे हैं वो तो आप प्राप्त करके ही छोड़ेंगे ना। तो इसी तरह से हम क्लासरूम में चाहते हैं कि बच्चे का ये टॉपिक आ जाना चाहिए। अब जैसे आए वैसी भाषा का प्रयोग करिए आप, वैसे समझाइए उसको, तो ये ज़रूरी है यहाँ पर, ठीक है। तो ये सारे ही डिज़ायरेबल बिहेवियर हैं बच्चे के। अब अनडिज़ायरेबल बिहेवियर की बात करूँ तो क्या होगा, देखो इन्हीं को हम नेगेटिव स्टेटमेंट बनाते हैं। हम कह रहे हैं कि using appropriate beginning and concluding statement, तो हो गया डिज़ायरेबल बिहेवियर। अगर इसको हम बोलते हैं यूजिंग इनएप्रोप्रिएट यानी कि इररिलेवेंट, ठीक है, बिगिनिंग और कंक्लूडिंग स्टेटमेंट, तो ये हो जाएगा आपका अनडिजायरेबल बिहेवियर। कैसा होना चाहिए, अप्रोप्रिएट होना चाहिए। कैसा नहीं होना चाहिए, इररिलेवेंट नहीं होना चाहिए। बात समझ में आ रही है, ठीक है। इसके बाद लैकिंग इन फ्लुएंसी, ठीक है। आप जब समझा रहे हैं, एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो आपकी जो फ्लुएंसी है, वो धारा प्रवाह जो है वो ब्रेक नहीं होना चाहिए। अगर वो ब्रेक हो गया तो बच्चों का अटेंशन गायब हो जाएगा, ठीक है। तो फ्लुएंट रहना है पढ़ाते समय, उसे छोड़ना नहीं है, ठीक है। इसके बाद और क्या नहीं करना है, वैग्यू वर्ड यूज़ नहीं करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। क्योंकि वैग्यू वर्ड का मतलब ही कई बार कुछ लोगों ने जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा अच्छे से उनको पता नहीं रहता। तो वैग्यू वर्ड्स क्या होते हैं, मतलब कि अस्पष्ट शब्द, इसको मैं हिंदी में लिखता हूँ बेटा, अस्पष्ट शब्द, ठीक है। अस्पष्ट शब्द का प्रयोग नहीं करना। आप एक्सप्लेन कर रहे हैं तो मैंने बोला आप सरल भाषा का प्रयोग कर रहे हैं ताकि बच्चे को समझ में आ जाए, लेकिन उसी भाषा में आपने ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जो बच्चे ने ना सुने हैं ना ही उसको पता है, तो वो नहीं समझ पाएगा। तो ऐसे शब्द का प्रयोग हमने नहीं करना है जिससे बच्चा डाउट में चला जाए, ठीक है। तो ये कुछ डिस्कशन था हमारा स्किल ऑफ एक्सप्लेनिंग पर कि क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। क्या नहीं होना चाहिए मैं तीन चीज़ें बताई, इररिलेवेंट स्टेटमेंट नहीं होनी चाहिए, फ्लुएंसी में लैकिंग नहीं होनी चाहिए और अस्पष्ट शब्दों का प्रयोग आपने बिल्कुल नहीं करना है, राइट। तो I hope कि ये दो स्किल्स थोड़ा सा क्लियर हुए होंगे, skill of introduction and skill of explaining. अभी फ़िलहाल आज का मैं जो वीडियो है उसको मैं यहीं पर वाइंड अप कर रहा हूँ, क्योंकि अभी आप ये दो स्किल्स को समझिए, इनको लिखिए, जो डाउट है तो पूछिए, वो उस पर डिस्कशन करेंगे। Then इसके बाद हम बढ़ेंगे आगे skill of illustrating with examples, ठीक है, ठीक है, इसी को हम कंप्लीट कर लेंगे अपना, ठीक है। तो कल की क्लास जो होगी हमारी, जो नेक्स्ट वीडियो होगा या फिर आप लोगों के लिए, क्योंकि क्लास में बोल रहा हूँ जो क्लास कर रहे हैं बच्चे उनके लिए, और जो नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा उसमें skill of illustration, skill of questioning, skill of black board, ये तीन स्किल मैं डिस्कस कर दूंगा। तो इस तरीके से आप इनको कवर करते हुए चलेगा। अगर आपको सही लगता है, आपको समझ में आता है तो ठीक है, और अगर नहीं आता है तो भी आप फीडबैक ज़रूर दे दीजिएगा कि भाई ये चीज़ तो समझ में ही नहीं आई, इसको थोड़ा सा और अच्छा बनाओ, समझ में आ रहा है? तो ठीक है फिर, thank you all.